गति सौ शब्द प्रति मिनट। Dictation शुरू होगा पाँच सेकेंड बाद। Ready, start. Women's Premier League के लिए सोमवार को मुंबई में हुई खिलाड़ियों की नीलामी में जिस तरह का जोश दिखा, उसे इसकी अच्छी शुरुआत का संकेत माना जा सकता है। इसमें भारतीय बैटर स्मृति मंधाना को सर्वाधिक तीन दशमलव चार करोड़ रुपये कीमत मिली तो सबसे महंगी विदेशी खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया की ऑलराउंडर एशले गार्डनर रही। उन्हें तीन दशमलव दो करोड़ रुपये में गुजरात जायंट्स ने खरीदा। इस लिहाज से भारतीय कप्तान हरमनप्रीत कौर के लिए मुंबई इंडियंस की ओर से लगाई गई एक दशमलव आठ करोड़ रुपये जरूर अपेक्षा से कम है। ऐसी लीग में अक्सर कुछ खिलाड़ियों के लिए बोली नहीं लगती। ऐसा इस नीलामी में भी हुआ। टीमों की रणनीति, प्राथमिकता, खिलाड़ियों को खरीदने का बजट नीलामी को प्रभावित करते हैं। ज़्यादा बड़ी बात यह है कि खिलाड़ियों की नीलामी के साथ ही डब्ल्यूपीएल ने एक महत्वपूर्ण चरण पूरा कर लिया। इसे लेकर न सिर्फ खिलाड़ियों में बल्कि क्रिकेट जगत से सीधे तौर पर या परोक्ष रूप से जुड़े तमाम लोगों में उत्सुकता बनी हुई है। अगर आईपीएल के मुकाबले में देखा जाए तो यह हर तरह से कम नजर आती है। सबसे महंगे खिलाड़ी की बात करें तो आईपीएल में इस साल टॉप पर रहे इंग्लैंड के सैम कुरेन अठारह दशमलव पाँच करोड़ रुपये में बिके, जिसके आगे मंधाना को मिली रकम कुछ नहीं लगती। हो भी क्यों न, डब्ल्यूपीएल में हर टीम को मिला बजट मात्र बारह करोड़ रुपये है, जबकि आईपीएल में हर टीम को पंचानवे करोड़ रुपये मिलते हैं। डब्ल्यूपीएल में मात्र पाँच टीमें रखी गई हैं, जबकि आईपीएल में दस टीमें खेलती हैं। मगर भूलना नहीं चाहिए कि आईपीएल का सोलह वर्षों का इतिहास है। उथल-पुथल भरी एक लंबी यात्रा है। यह दर्शकों की मौजूदगी के मामले में दुनिया के में पहले नंबर की क्रिकेट लीग है।
और यह कोई आज की बात नहीं, दो हज़ार चौदह में ही औसत उपस्थिति के मामले में इसने दुनिया की सभी स्पोर्ट्स लीग में छठा स्थान हासिल कर लिया था। इस लीग ने क्रिकेट को जिस स्तर पर पहुंचाया, क्रिकेटरों को जिस तरह का मंच दिया, वह कुछ समय पहले तक अकल्पनीय था। छोटे शहरों और कस्बों के खिलाड़ियों के लिए अचानक उम्मीदों का आसमान खुलता दिखाई देने लगा। ये सारी बातें न केवल डब्ल्यूपीएल के भविष्य को लेकर आशान्वित है करती है, बल्कि महिला क्रिकेट के आगामी चमकदार दौर की उम्मीद बढ़ाती है। यह इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि हमारे देश की खिलाड़ियों ने कठिन चुनौतियों से गुजरते हुए महिला क्रिकेट को यहाँ तक पहुँचाया है। उनकी यात्रा में एक महत्वपूर्ण मोड़ था इसका बीसीसीआई के हाथों में पहुँचना। अब डब्ल्यूपीएल की शुरुआत में के रूप में इसका नया फेज शुरू हो रहा है। उम्मीद की जाए कि यह दौर महिला क्रिकेट को न केवल तमाम ज़रूरी संसाधनों से लैस करेगा, बल्कि देश की उभरती प्रतिभाओं में नया उत्साह भरते हुए उनके सामने क्रिकेट को एक आकर्षक और भरोसेमंद करियर के रूप में स्थापित करेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बजट भाषण पर हुई गलफत से भले ही उबर गए हों, लेकिन विधानसभा के मौजूदा सत्र में उनकी सरकार की ओर से Rajasthan accounting system amendment bill दो हज़ार तेईस पारित करवाने की कोशिश से बड़ी संवैधानिक डिबेट शुरू हो गई है। Comptroller and auditor general CAG यानी कैग ने इस मामले में राजस्थान के चीफ सेक्रेटरी को पत्र लिखा है, जिसमें इस विधेयक को संवैधानिक प्रावधानों के खिलाफ बताया है। वैसे विधानसभा से पारित होने के बाद कानून बनने के लिए विधेयक को राज्यपाल की मंजूरी चाहिए। अगर राज्यपाल इस विधेयक पर वीटो कर दे या उसे राष्ट्रपति के पास भेज दे तो संवैधानिक संकट गहरा सकता है।
राजस्थान सरकार की ओर से पेश इस विधेयक को लेकर मामला क्यों इतना गरमाया है, इसे समझने के लिए यह जानना जरूरी है कि कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की राजकाज में क्या अहमियत है। आइए इसके इतिहास पर एक नज़र डालते हैं। भारत में सीएजी पद का सृजन ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान अठारह सौ अट्ठावन में हुआ और अठारह सौ चौरासी में पूर्ण सीएजी की नियुक्ति हुई। वहीं सीएजी की रिपोर्ट पर विचार के लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के गठन की शुरुआत 1919 के कानून से हुई। दिलचस्प बात यह है कि आज़ादी के बाद राज्यों के लिए अलग अकाउंटेंट जनरल एजी के गठन की मांग उठी थी, लेकिन संविधान सभा में उसे स्वीकार नहीं किया गया। वहीं संविधान में सीएजी के लिए पूरा चैप्टर है। संविधान के जनक बाबा साहेब आम्बेडकर ने सीएजी को सर्वाधिक महत्वपूर्ण अथॉरिटी कहा था। केंद्र और राज्यों के बीच संबंधों के निर्धारण के लिए संविधान में अनेक प्रावधान हैं। सातवीं अनुसूची के तहत केंद्र और राज्यों के बीच अधिकारों का वितरण है। इसी तरह राज्यपाल, चुनाव आयोग, हाई कोर्ट और सीएजी के माध्यम से भारतीय संघ में राज्यों की भूमिका का नियमन और निर्धारण होता है। वर्तमान सिस्टम के अनुसार सरकारी विभागों के बिलों के वेरिफिकेशन के बाद ट्रेजरी दफ्तरों के माध्यम से भुगतान होता है। पारदर्शिता लाने के लिए राजस्थान के कई जिलों में तीन साल पहले ट्रेजरी विभाग में ई बिल का पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया। विधानसभा के सातवें सत्र में सरकार ने पुरानी ट्रेजरी व्यवस्था खत्म करके नए पी एंड ए ऑफिस खोलने की जानकारी दी थी। इसके अनुसार केंद्रीय स्तर पर ई ट्रेजरी के माध्यम से भुगतान और अकाउंटिंग का नया सिस्टम लागू होगा। इससे राजस्थान में तहसील और जिला स्तर पर सभी ट्रेजरी ऑफिस बंद हो जाएंगे। पेंशनर इसका विरोध कर रहे हैं। उनके अनुसार अभी लोगों की समस्याओं का निराकरण तहसील और जिला स्तर पर हो जाता है, लेकिन नए कानून के बाद सभी लोगों को राजधानी जयपुर की दौड़ लगानी होगी।
सीएजी के अनुसार प्रस्तावित कानून संविधान के अनुच्छेद एक सौ पचास और डीपीसी अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर की धारा दस के खिलाफ है। नए सिस्टम से अकाउंटिंग सिस्टम गड़बड़ाने के साथ चेक और बैलेंस भी खत्म हो जाएगा। यही नहीं, नए सिस्टम से सीएजी की संवैधानिक भूमिका कम हुई तो अराजकता के साथ भ्रष्टाचार बढ़ने का भी खतरा है। स्टॉप।